हेलो एवरीवन, टिप्स और ट्रिक में आपका स्वागत है। रोज़ के कामों में जो आपको परेशानी होती है, ये वीडियो देखने के बाद बिल्कुल नहीं होंगी, क्योंकि आज मैं आपके साथ ऐसी यूजफुल टिप्स शेयर करूँगी जिससे कि आपकी सारी परेशानी, सारे झंझट ख़त्म हो जाएंगे। और वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो आज की जो टिप्स हैं, जो हमारे घर में प्लांट लगे होते हैं उनकी केयर हम घर पर कैसे करते हैं, उसी बारे में आज मैं आपको बहुत ही यूजफुल टिप्स बताने वाली हूँ, जो कि मैं भी ट्राई करती हूँ और आप भी ट्राई करोगे तो आपके भी जो प्लांट होते हैं घर में लगे हुए वो भी ऐसे ही सुंदर हो जाएंगे जैसे कि मेरे हो रहे हैं। देखिए न्यू न्यू लीव मेरे प्लांटों पर आ गई हैं, बहुत ही सुंदर मेरे प्लांट हो गए हैं। जैसे हमारे घर में फ्रूट आते हैं, फ्रूट को काटने के बाद ये वाले छिलके जो होते हैं, हर फ्रूट के छिलके हम फेंक देते हैं, तो इन छिलकों को फेंकना नहीं चाहिए, ये बहुत ही यूजफुल होते हैं। तो ये देखिए मैंने बनाना के जो काफ़ी सारे छिलके इकट्ठे कर रखे हैं। कुछ फ्रूट हमारे जो होते हैं छीलने वाले नहीं होते हैं, वो ऐसे ही खाए जाते हैं, लेकिन कुछ फ्रूट हमारे ऐसे होते हैं जिन्हें हम छील के खाते हैं। तो फ्रूट से ना हमें बहुत एनर्जी मिलती है। हर कोई घर में फ्रूट का इस्तेमाल करता है क्योंकि बहुत ही एनर्जी इनसे मिलती है, ताकत बहुत होती है फ्रूटों के अंदर। और जैसे हम बनाना खाते, बनाना तो हर का फेवरेट होता है। बनाना खाने के बाद अक्सर हम इन छिलकों को फेंक देते हैं, तो इन्हें फेंकना नहीं चाहिए, इन्हें संभाल कर रखना चाहिए। आप यदि प्लांट के शौकीन हो तो इस टिप्स को ज़रूर देखना, बहुत ही यूजफुल टिप्स है आपके लिए। तो ये देखिए मैंने जो बनाना के छिलके थे सारे सीजर से बारीक बारीक काट लिए हैं। और आप मिक्सी में भी इसका पेस्ट बना सकते हो और बहुत ही अच्छा पेस्ट बनता है मिक्सी में, और पेड़ों के लिए वो भी बहुत ही लाभदायक होता है। और मैं जिस तरीके से बना रही हूँ ये भी बहुत ही लाभदायक रहता है, बहुत ही यूजफुल टिप्स है, एक बार ट्राई करना। तो जितने सारे हमारे केले के छिलके थे मैंने ऐसे ही बारीक कट कर लिए हैं। बनाना का प्रयोग तो बहुत ही टिप्सों में किया जाता है, ये फेस के लिए भी बहुत लाभदायक होता है। यदि हमारे फेस पर झाई के निशान हो तो ये एक छिलका लेकर आप अपने फेस पर हल्के हाथ से मसाज करें ना, तो आपके जो फेस पर निशान पड़ जाते हैं, ब्लैक डार्क सर्कल जो हो जाते हैं वो बहुत ही कम हो जाते हैं। और ये देखिए मैंने सारे छिलके जो थे वो काट लिए हैं, बारीक बारीक काट लिए हैं। दो टिप्स मैं एक साथ लेकर चल रही हूँ। और ये देखिए जो हमारे घर में नींबू का प्रयोग होता है वो सारे मैंने नींबू रख रखे हैं, इनकी भी आज मैं आपको बहुत ही यूजफुल टिप्स बताऊंगी। वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना।
तो ये देखिए मैंने नींबू के छिलके जो रखे हुए थे उन्हें भी बारीक बारीक ऐसे ही कट कर लेंगे। तो एक प्लेट में तो मैंने जो है केले के छिलके रख लिए हैं और एक प्लेट में मैं ये नींबू के जो छिलके हैं सारे इन्हें बारीक कट कर लूँगी। तो इन्हें बारीक कट करने के बाद मैं इनका कई जगह प्रयोग करूँगी, लेकिन फ़िलहाल मैं आपको एक ही टिप्स इसकी बताऊँगी और बहुत ही यूजफुल टिप्स है, किचन टिप्स है और किचन में अक्सर हमें इसकी ज़रूरत पड़ती रहती है। तो आप ना इस्तेमाल करने के बाद नींबू के जो छिलके होते हैं उन्हें बिल्कुल मत फेंकना, क्योंकि बहुत ही यूजफुल टिप्स मैं आज मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो ये देखिए मैंने सारे ये छिलके हैं बारीक बारीक इनका मैंने कट कर लिया। और ये देखिए मैंने नींबू को भी कट कर लिया है और ये मैंने बनाना के जो छिलके कट किए थे वो भी कट कर लिए। और पहले मैं आपको बनाना वाली टिप्स बताती हूँ। तो ये देखिए मैंने ये पानी लिया है और पानी आप किसी भगोने में ले सकते हो और ये सारे छिलके उसमें डाल देना। ये छिलके डालने के बाद इसे आप ओवरनाइट के लिए रख देना। और जब ओवरनाइट के लिए हम इन्हें रख देंगे तो इसमें से जो पानी निकलेगा ना, वो पानी आप अपने प्लांट में यूज करना, बहुत ही अच्छे हो जाएँगे आपके प्लांट। मैंने इसे इस्तेमाल किया था और मैंने बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखा था अपने प्लांट में, इसलिए मैंने ये टिप्स आपसे शेयर की है। एक बार आप भी ट्राई करोगे ना, आपके प्लांट बहुत ही सुंदर हो जाएँगे। जैसे हम खाद बनाते हैं तो लीफ जो होती हैं पेड़ों की, उन्हें गलाने के बाद जो खाद बनता है उसे हम पेड़ों में लगाते हैं, जिससे हमारा पेड़ बहुत ही अच्छे हो जाते हैं। और ये जो हम फ्रूट खाते हैं, अक्सर हम इन्हें फ्रूट खाने के बाद जो छिलके होते हैं फेंक दिया करते हैं। ये छिलके बहुत ही लाभदायक होते हैं, इनका भी खाद जो बनता है बहुत ही अच्छा बनता है, जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं अपने प्लांटों में। जो हम मार्केट से खाद खरीद कर अपने प्लांट में लगाते हैं उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हम इस प्रकार अपने घर पर ही खाद बना सकते हैं। तो जो हम केले के पानी का प्रयोग करके अपने प्लांट में लगाएँगे तो इससे ना हमारे प्लांट बहुत ही सुंदर हो जाते हैं। एक बार आप भी ट्राई करके देखना। और इसे आप अधिक दिन के लिए रख सकते हो, तो किसी बर्तन में अच्छी तरह रख भी सकते हो, उसका खाद बनाकर भी प्रयोग कर सकते हो। तो जैसे हम लीफ को सड़ाते हैं फिर उनका खाद बनाते हैं, बहुत अच्छा खाद बनता है। इस प्रकार आप इन केलों के छिलकों को अच्छी तरह सड़ा कर खाद बना सकती हो, बहुत अच्छा खाद बनता है, अपने पेड़ों में लगा सकती हो। बहुत ही इजी तरीके से आप अपने पेड़ पौधों का घर में ध्यान रख सकते हो। तो मैं ऐसे ही करती हूँ, अपने प्लांट का बहुत ही ध्यान रखती हूँ। और ये देखिए मेरे प्लांट भी ना बहुत अच्छे हो गए हैं, बहुत ही प्यारे मेरे प्लांट हो रहे हैं। जैसे मैं इनकी केयर करती हूँ मैं वैसे ही आपको बता रही हूँ। तो ये देखिए मेरे बाहर जो ना ये जो गुलाब का जो पेड़ था ना, इस पर कई साल से फूल नहीं आए थे, मैंने आपको पहले भी बताया था।
बट अब फूल आने लगे हैं, आपको भी छोटे छोटे फूल नज़र आ रहे होंगे। और जो हमने नींबू कट किए थे तो ये हमारे प्लास्टिक के जो डिब्बे होते हैं ना तो रखे रखे इनमें स्मेल हो जाती है। जो प्लास्टिक की हमारे यहाँ बोतल होती हैं, उनमें भी स्मेल हो जाती है। और अब गर्मी स्टार्ट हो गई है तो ये सारी हमें बोतल डिब्बे जो हमारे यहाँ खाली एक्स्ट्रा पड़े हैं, उनकी क्लीनिंग करने के लिए ये नींबू सबसे बेस्ट होता है। तो जो हमारे घर में जो सारे प्लास्टिक के जो डिब्बे होते हैं, उनमें आप इस प्रकार से नींबू को अच्छी तरह से डाल देना। दो तीन पीस नींबू के एक डिब्बे में आप डाल देना। तो ये नींबू का, नींबू जो बहुत ही अच्छा रहता है। और जैसे हम डिब्बे साफ़ करके भी रखते हैं तो उसमें एक गंदी सी स्मेल आती है और वो नहीं आएगी। आप नींबू इसमें अच्छी तरह से दो तीन पीस डाल दीजिए। तो ये देखिए मैंने एक जो बोतल थी उसमें भी नींबू डाल दिया है और ये एक जो डिब्बा था उसमें भी ये नींबू डाल दिया है। अब फिर हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर, जो खाने वाला सोडा होता है उसे डाल देंगे। तो ये जो इसमें रखे रखे कुछ जैसे बैक्टीरिया हो जाते हैं वो भी ख़त्म हो जाएँगे और हमारे जो डिब्बे हैं वो भी क्लीन हो जाएँगे और जो इसमें से गंदी स्मेल आती है वो भी ख़त्म हो जाएगी। हम इसे ओवरनाइट के लिए रख देंगे। तो ये हम जैसे रात भर रख देंगे, जो बेकिंग पाउडर हमने इसमें डाला है वो अपना काम करना स्टार्ट कर देगा। और नींबू तो आप जानते ही हो, नींबू हर चीज़ में बहुत ही लाभदायक होता है। अब मैं इसे सुबह मॉर्निंग में खोल कर देख रही थी तो ये देखिए नींबू ने और जो बेकिंग पाउडर ने अपना काम कर दिया है और हमारे डिब्बे एकदम क्लीन हो गए हैं और स्मेल जो गंदी आ रही थी वो नहीं आ रही है। और ये डिब्बा भी मैं खोलकर आपको दिखा रही हूँ। तो ये देखिए इसमें बहुत ही अच्छी तरह क्लीन दिख रहा है। पानी का भी कलर चेंज हो गया है और इस डिब्बे में जो गंदी स्मेल आ रही थी वो नहीं आ रही है। तो आपके घर में जितने खाली डिब्बे हों आप इस प्रकार से रख सकते हो। फिर हम इस पानी को फेंक देंगे और इसे ना साफ पानी से वॉश कर लेंगे और फिर इनका इस्तेमाल कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इन्हें साफ पानी से वॉश कर लिया है और वॉश करने के बाद ये बहुत ही क्लीन हो गए हैं। सिर्फ मैंने इन्हें नॉर्मल ही पानी से वॉश किया है और बहुत ही सुंदर लग रहे थे। और ये देखिए जो बनाना के छिलके मैंने कट किए थे, कट करने से पहले मैंने अपनी गैस को भी इससे क्लीन कर लिया था। तो ये जो छिलके होते हैं ना, इनसे आप एक बार गैस क्लीन करके देखना, बहुत ही अच्छी तरह से गैस क्लीन होती है। जो हमारे गैस पे चिकनाई वगैरह लगी होती है बहुत ही अच्छी तरह से क्लीन हो जाती है। आप एक बार ट्राई करके देखना और फिर इनका आप प्रयोग जो कट करके अपने प्लांट के लिए भी कर सकते हो। तो एक केले से मैंने तीन बार प्रयोग किया। तो पहले हमने खा भी लिया, फिर उसके बाद हमने गैस भी क्लीन कर ली और फिर उसके बाद हमने अपने प्लांट में इसका पानी भी लगा लिया। तो ये टिप्स आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। Thank you.